Tiwari family में चल रही विवाद और कंट्रोवर्सी पर क्या बोली शोभा भाभी? जी हाँ फ्रेंड्स, आपको मालूम ही होगा तिवारी फैमिली में जब से कंट्रोवर्सी चालू हुई है ना, तब से ऐसा लग रहा है तिवारी फैमिली बिखर सी गई है। आप लोगों ने देखा ही होगा जहां एक दूसरे के व्लॉगिंग में सभी भाई बहन भाभी यहाँ तक माँ बाप नजर आते थे, वहीं फिलहाल सभी अलग अलग व्लॉगिंग करते नजर आ रहे हैं। जी फ्रेंड्स, सचिन ने जाने कितने परिवार को ख़त्म करेगा और न जाने इस कंट्रोवर्सी में कितने परिवारों बलि चढ़ेंगे। मैं आपको बता दूं, जब से कंट्रोवर्सी चल रही थी तो नेहा का व्लॉग वीडियो आता था तो उन्होंने उसमें बोला है कि मैं सारी सच्चाई सामने लाऊंगी, सारे प्रूफ रखूंगी टाइम आने पर। उसके बाद वह अपनी भाभी को की डिलीवरी का व्लॉग लाती हैं, यहाँ पर वो हॉस्पिटल में दिखाई पड़ रही हैं। वहीं उन्होंने लास्ट में बोला कि अब मैं किसी के ऊपर विश्वास नहीं करूंगी, मैं हाथ जोड़कर माफ़ी मांगती हूं, मुझसे गलती हुई है, आगे से कभी किसी पर लाइफ में विश्वास नहीं करूंगी। वहीं पास ही से चीनू भैया आकर बोलते हैं, मैं तो अपने घर वालों पर कभी विश्वास नहीं करूंगा क्योंकि कोई भी धोखा दे सकता है। तभी नेहा का चेहरा मुरझाया और समासा हो जाता है और शर्मिंदगी लगती है और चीनू को भी नेहा को ही ये बात बोलते घुमाकर इतना भरोसा करते थे अपने भाई बहन पर, क्योंकि रिएक्शन चैनल वाले नेहा और सचिन के रिश्ते पर सवाल उठा रहे हैं। चीनू ने बोला, मेरी बहन एक गलती बता दो, मैं अपनी मूछ उड़वा दूंगा। लेकिन चीनू भैया जब लाइव आए थे तो उन्होंने खुद काफ़ी गलतियां गिनवा दी थी और बोले कि आज एक भाई हार गया है, आखिर भाई अपनी बहन की इन हरकतों से हार गया है। लेकिन जब से बातें हॉस्पिटल में हो रही थी तो नेहा ने बोला था मैं किसी पर भरोसा नहीं करूंगी। वहीं चीनू भैया ने भी बोला था कि मैं भी परिवार वालों पर विश्वास नहीं करूंगा। फिलहाल आप जानते ही होंगे जब शोभा भाभी डिलीवरी के बाद घर में गृह प्रवेश करती हैं बेबी गर्ल के साथ, तभी भी शोभा भाभी का चेहरे का रंग उतरा हुआ था, क्योंकि बार बार व्लॉग में यह कहते हुए नजर आते हैं चीनू भैया कि इसकी वजह से मैं इतना अच्छा समय सेलिब्रेशन नहीं कर पा रहा हूं। जब शोभा भाभी का चेहरा देखकर तो जगत दीदी काफ़ी इग्नोर करती हैं। इस खुशी के माहौल को तिवारी फैमिली कुछ खास ढंग से सेलिब्रेशन नहीं कर पा रहा है। इन सब में आप लोगों की क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए।